देश इस वक्त एक नहीं बल्कि कई चुनौतियों का सामना कर रहा है। बढ़ती महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ दी है। जीएसटी ने मध्यम वर्ग और छोटे व्यापारियों की जेब पर डाका डाला है। बेरोजगारी का आलम यह है कि पिछले आठ सालों में 22 करोड़ लोगों ने नौकरी का आवेदन दिया, जिसमें से सिर्फ सात लाख लोगों को नौकरी मिली। जब इन मुद्दों पर संसद में मोदी सरकार घिरी तो निशाने पर आ गई Sonia Gandhi. क्या BJP का है केंद्रीय एजेंसियों के साथ गठबंधन? क्या देश के संविधान की उड़ाई जा रही हैं धज्जियां? कांग्रेस ने बोला केंद्र पर हमला। क्या Sonia Gandhi हैं असली टारगेट? इन सारे सवालों का जवाब हम देंगे अपनी इस रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख। आप सभी का हमारी Special Report में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस रिपोर्ट में चर्चा दमदार Sonia Gandhi की। आज कांग्रेस अपने वजूद की लड़ाई लड़ रही है। देश की सबसे बड़ी पार्टी BJP देश की सत्ता पर कब्जा जमाए बैठी है। कांटों से जूझना जानती हैं Sonia Gandhi. विधानसभा और लोकसभा चुनाव 2024 में Sonia Gandhi निभा सकती हैं बड़ी भूमिका। rahul gandhi और उनकी टीम विपक्षी सहयोगियों को एकजुट करने की रणनीति पर कर रही है काम। एक मां के तौर पर Sonia Gandhi शायद ये जानती हैं कि राहुल की अपनी सीमाएं क्या हैं और परेशानियां क्या हैं, लेकिन अब वो अपने राजनीतिक अनुभव का इस्तेमाल कर BJP को मात देने की ठान चुकी हैं। अब Sonia Gandhi का सीधा मुकाबला ताकतवर BJP से है। यही बड़ी वजह है कि Sonia Gandhi अब BJP के निशाने पर हैं। लंबी बीमारी के बाद उभरी Sonia Gandhi एक बार फिर देश की राजनीति के केंद्र में आ गई हैं। इसके साथ ही BJP का डर भी सामने आ चुका है और यह साबित होता है कि 28 जुलाई को संसद में हुए घटनाक्रम से। कांग्रेस सांसद Adhir Ranjan Chowdhury ने एक चैनल से बातचीत में राष्ट्रपति को लेकर अशोभनीय टिप्पणी कर दी। हालांकि चौधरी ने गुरुवार को इस बारे में गलती होने की बात कही। BJP ने अधीर रंजन की इस टिप्पणी को मुद्दा बना लिया। BJP नेता और केंद्रीय मंत्री Smriti Irani ने इसे देश का अपमान बताया। Smriti Irani ने कहा,
कांग्रेस के घृणित कार्य करने वाले पुरुष नेताओं ने द्रौपदी को अमंगल का प्रतीक कहा और कल कांग्रेस के नेता सदन ने देश की राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी कहकर संबोधित कर उनका अपमान किया। कांग्रेस पार्टी आदिवासी महिला का ये सम्मान पचा नहीं पा रही। कांग्रेस पार्टी गरीब परिवार की बेटी देश की राष्ट्रपति बने, इसको पचा नहीं पा रही। कांग्रेस पार्टी के उस नेता को अपने उस कृत्य पर एक पत्रकार ने टोकते हुए कहा कि आप देश की महामहिम राष्ट्रपति का अपमान कर रहे हैं, लेकिन तब भी Adhir Ranjan Chowdhury ने droupadi murmu जी का अपमान वापस नहीं लिया।
सदन में Sonia Gandhi ने adhir ranjan chowdhury के बयान पर कहा कि adhir ranjan chowdhury माफी मांग चुके हैं। BJP सांसदों ने adhir ranjan chowdhury के बयान की आड़ में Sonia Gandhi को निशाना बनाया। Sonia Gandhi ने एक बार कहा था कि प्रधानमंत्री की बहू के तौर पर उनका जीवन राजनीति की उथल-पुथल से भरा पड़ा है। उन्होंने कहा था कि पीछे मुड़कर देखूं तो मैं कह सकती हूं कि मेरे लिए राजनीति की दुनिया का रास्ता मेरी निजी जिंदगी से होकर ही गुजरा था। मैं उन लोगों के लिए बेहद करीब थी जिनके लिए विचारधारा से जुड़े सवाल और धारणाएं बेहद अहम थी और उनके लिए राजनीति और प्रशासन से जुड़ी बातें रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा थी। मैंने सीखा कि सार्वजनिक जीवन में कैसे सहज होना है। मुझे लोगों की नजरें निजी जिंदगी में घुसती हुई लगती थी और मुझे इससे निपटना मुश्किल लगता था। मुझे अपनी स्वच्छंदता और स्पष्ट और तीखी बात करने की आदत को भी रोकना सीखना पड़ा। सबसे अधिक मुझे ये भी सीखना पड़ा कि कोई आपको अपशब्द कहे तो भी आपको शांत रहना है। मैंने अपने परिवार के दूसरे लोगों की तरह ये सब सीखा। Sonia Gandhi के इस बयान से बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो एक मजबूत शख्सियत की मालकिन हैं और उनके आगे Smriti Irani कुछ नहीं है। अपनी खामोशी से भी Sonia Gandhi अपने विरोधियों को जवाब देना जानती हैं। भारतीय राजनीति में Sonia Gandhi को आज ढाई दशक से ज्यादा का वक्त हो चुका है और उनका लंबा राजनीतिक अनुभव उन्हें एक सशक्त राजनेता बनाता है, जिसका फायदा हमेशा कांग्रेस को हुआ है। तो क्या यही अनुभव एक बार फिर कांग्रेस को मजबूत करेगा? शायद यही डर BJP को सता रहा है। क्या Sonia Gandhi से डर गई है BJP? अशोक गहलोत की माने तो मोदी जी विपक्ष मुक्त भारत चाहते हैं। BJP अब तक कर्नाटक, मणिपुर, गोवा, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में सरकार गिरवा चुकी है। केंद्रीय एजेंसियों के माध्यम से सरकार गिराई जा रही है। National Herald को शुरुआत में ही दबाना चाहती है BJP. National Herald case में Sonia Gandhi को जांच के लिए बुलाए जाने पर राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने इसे राजनीतिक प्रतिशोध कहा है कि अगर जांच एजेंसियों के कुछ सवाल थे तो वो घर आ सकते थे। उन्होंने कहा कि National Herald कांग्रेस का अखबार है और नेहरू जी के समय से चल रहा है। अगर पार्टी लोन देकर उसे फिर से मजबूत करना चाहती है तो BJP इससे डर क्यों रही है? BJP शुरुआत में ही इस अखबार की आवाज को दबा देना चाहती है ताकि वह सरकार के खिलाफ मुखर ना हो सके। पिछले कुछ दिनों में विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस पर उसके नेताओं के बहाने BJP की तरफ से हमले तेज हो गए हैं। खासतौर से कांग्रेस प्रमुख Sonia Gandhi और उनके परिवार की घेराबंदी करने की कोशिशें ज्यादा की जा रही हैं। इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं? राजनीति के जानकार इसको लेकर अलग-अलग राय रखते हैं। BJP 2024 लोकसभा चुनाव में बिना बाधा के अपनी जीत पक्की करना चाहती है, जिसके लिए वे सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी कांग्रेस को डराना चाहती है और कांग्रेस के बहाने छोटे क्षेत्रीय दलों को ये संदेश देना चाहती है कि अगर किसी ने रास्ते में रुकावट डालने की कोशिश की तो उन्हें सीबीआई और ईडी रूपी किसी भी डंडे से हांका जा सकता है। Sonia Gandhi को दफ्तर में बुलाकर ईडी की पूछताछ और कुछ दिनों पहले rahul gandhi को भी ईडी ने दफ्तर बुलाकर पूछताछ की थी। उससे क्षेत्रीय दलों के प्रमुखों को सीधा संदेश दिया गया है।
कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कहते हैं कि बीते आठ सालों में ईडी ने 3010 छापे मारे हैं, मगर अफसोस BJP नेताओं के घर का रास्ता नहीं ढूंढ पाते। सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि पूरे देश की राजनीति में कोई ऐसा दल नहीं है जो सीबीआई और ईडी के दबाव में ना आ सकता हो। क्या हर दल ने भ्रष्टाचार किया है जो खुलकर कोई मैदान में आने को तैयार नहीं है? राजनीतिक जानकारों का मानना है कि सभी दलों का किया गया भ्रष्टाचार ही BJP को मजबूत कर रहा है और जिस दिन कोई साफ सुथरा आदमी सामने खड़ा हो गया उस दिन BJP का नाम लेवा देश में नहीं मिलेगा। क्षेत्रीय दलों के खिलाफ सीबीआई और ईडी की चल रही कार्रवाई से तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि आगामी लोकसभा चुनाव में BJP को बहुत मजबूत टक्कर क्षेत्रीय दलों से मिलना नामुमकिन है। राष्ट्रपति चुनाव में जैसे क्रॉस वोटिंग हुई, उससे भी ये साफ हो जाता है कि राजनीतिक दलों पर कितना दबाव बनाया गया होगा। अब केवल कांग्रेस के रूप में एक राष्ट्रीय पार्टी सामने रह जाती है, उसे भी दबाव में लेने की कोशिश की जा रही है। इसके लिए Sonia Gandhi और rahul gandhi को निशाना बनाया जा रहा है। 28 जुलाई को संसद में जो कुछ हुआ और Sonia Gandhi को बहस में घसीटा गया, उससे भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि असली निशाना Sonia Gandhi हैं। कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम की माने तो कांग्रेस को खत्म करने के लिए गांधी परिवार की साख पर बट्टा लगाना जरूरी है। शायद BJP यही सोचकर गांधी परिवार को निशाने पर ले रही है। BJP जिस प्रकार कांग्रेस को दुश्मन नंबर एक बना रही है, उससे BJP विरोधी लोग कांग्रेस के पीछे लामबंद होते जाएंगे। इससे जनता में सीधा संदेश यही जाएगा कि BJP का मुकाबला सही मायने में कांग्रेस से हो सकता है। क्षेत्रीय दलों के वोटर्स पर भी यही प्रभाव होगा कि वे इन दलों को छोड़कर कांग्रेस के पीछे खड़े हो जाएं। वर्तमान समय खुद कांग्रेस के लिए बड़ी आजमाइश का वक्त है। अगर कांग्रेस अब डर गई तो फिर किसी सूरत में भी मुकाबले लायक नहीं बचेगी। गांधी परिवार को सीबीआई और ईडी के झटकों को मजबूती से झेलना होगा, तब कहीं जाकर वे जनता में अपनी ताकत का एहसास करा पाएगी। अब देखना यह है कि गांधी परिवार कैसे इन बदलावों को उतारने में कामयाब होगा। कुछ वक्त पहले तक माना जा रहा था कि Sonia Gandhi इस बार चुनावों में कोई भूमिका नहीं निभाएंगे, लेकिन 2022 के पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजों ने उन्हें मजबूर कर दिया कि वो पार्टी की कमान अपने हाथों में ले लें। राजीव गांधी की मौत के बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में नरसिम्हा राव और सीताराम केसरी ने कांग्रेस को एक संगठन के तौर पर कमजोर किया, जिसके बाद Sonia ने कांग्रेस को संभाला। एक विदेशी बहू से लेकर एक प्रखर नेता तक का सफर Sonia Gandhi ने भारत में तय किया है। Sonia ने गठबंधन और सहयोगियों के दौर को बखूबी समझा और कांग्रेस को दोबारा जीवित किया। ऐसा ही एक वाकया है जब मुलायम सिंह यादव और Sonia Gandhi सहित कई नेताओं को खाने पर बुलाया गया था। इस दौरान Sonia हिलसा मछली खा रही थी। इस पर मुलायम सिंह यादव ने कहा, हिलसा है, कांटा है, चुभ जाएगा। जिसके जवाब में Sonia Gandhi ने कहा, मैं कांटों से जूझना जानती हूँ। तो ये थी हमारी Special Report. आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। देखते रहें db live. नमस्कार।